तो फाइनली स्वागत थाप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चनल सरदार जी एज़कुरिशन में है तो पिछले वीडियो में हमने क्रच्छा बारवीं का ही फिजिक्स का फेपर फिजिक्स का आएंप्य कोशन डाले थे जिसमें कि आपके बहुत ही महत्पूर्ण प्रश कोशन में कोशन आने हैं जी जी इन फैस्ट को ध्यान पूर्वक अच्छे से समझेगा कि यह प्रेश्म बहुत ही ज्यादे हैं और आपको इसवाले चैप्टर से यह कुस्चन जरूर से जरूर से जरूर स्टड़ी कर लेना है आपके इक्जाम्स के तयारी के लिए तो चलि से पहले देखिया पहला सबसे पहला कुश्चन जो कि आपका जो पांच नंबर का दो नंबर दूसरे चप्टर से आने वाला है तो एक दो नंबर का एगा एक तीन नंबर का एगा इस तरीके से आपको कुश्चन आएंगे तो इस तरीके से हमने को आपके लिए कुश्चन त् ठीक है तो इन चीजों में डिफरेंस आपको याद करें नहीं बहुत इंपॉर्टन कुश्चन है ठीक है बार-बार में रिपीट कर रहा हूं यहीं चीज की इंपॉर्टन कुश्चन तो इनको पढ़ लेना फिर समझाने के लिए हुले क保 लें मोलंस मोलल ता मोरल ता नारमलता और पिपन सेंद्रता ठीक है कुश्चिंप को अपको पढ़ लेना यह या पिर नमबर को चरहा है यह टॉपिक आप से पूछेगा ही पूछेगा फिर अंगला देखिए नेम को समझाईए देखिए अब इन में समझाने के लिए क्या क्या है विलेता संबंदी हिंडी का नियम ठीक है विलेता संबंदी हिंडी का नियम ठीक हिंडी का नियम आपको पढ़ लेना राउल्ट का मापन की बर्कले हटले बिधी ठीक है परहसरारद आपके मापन की बर्कले हर्टले बिधी पढ़ लेना है इन questions को आपको बहुत important अच्छे तरीकर सापको study कर लेना है इसमें मैं पाँन नंबर ऐसे questions बताँगो जो कि 5 नंबर आपके कहीं जहीं जाने वाले अब जितने भी गुर्धरम में दिये हुए हैं अडुसंगे गुर्धरम है उनको समझाना पारासरदाब वास्प दाप में आप इच्छित अवनमन कौत नांक में और हिमांक में अवनमन ठीक है तो इन चीज़ु को आपको इन गुर्धरम को आपको study कर लेगे न आचे तरीकते इसके बाद आप पंगरा देखेंगे दिम्न को समझाईब करना में अर्थ पराग्रम जिली ठीक है स्थिर्क वाथिक विलियान और विप्रीत परासरन तो यह जो कुश्चन हम बता रहें नहीं पूश्चन बहुत इंपॉर्टन है दो नंबर अब तीन नंबर वाले प्रश्चन आप देखें जैसे कि किशी विलया में किशी विलया की मुललता और को थनांक में संबंध स्थापित करना किसी विलया की मुललता और को थनांक में संबंध स्थापित करना है बहुत इंपॉर्टन कुश्चन है बेटू अंगला देखो बाबू विलया के आडविक द्रविमान और हिमांक में संबंध स्थापित करना ठीक है विलया के आड आने वाले गयशों बढ़ानी पर गयशों के द्रविवित्रुक्षेयों में क्लित्रे दैल्ट की यह यह चीज़ आपको बताना है इसके बाद सबसे इंपोर्टन है एक विकष्ण के 100% पढ़ लेना है ठीक है बहुत ही महतेपूर है और अधार सब्जेट का अगर आपको चाहिए important आपके blueprint के माध्यम से reduced syllabus के माध्यम से तो वह चीज बता तो उसके भी अपन उस हर सब्जेट का अपन provide करेंगे और English का भी हमने डाल दिया है class 12 के general English का तो उसका वी यह link description box में आपको मिल जाएगा उसमें हमने यह बताया कि English की study आपको किस तरीके से करनी है और किस तरीके से कौन कौन से topic आपको cover करके रखने हैं आप अगर आपको objective question भी चाहिए के लिए कि कहां से पढ़ें कैसे पढ़ें वह सब चीजे चाहिए तो इसके लिए comment करके बता हम उसका भी वीडियो प्रवाइड करेंगे आपको सो बस उम्मेद करता हूं इस वीडियो के मद्धम से आपकी help हो पाई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाई करेगा चैन हमारे टेलीग्रम के चैनल पर आपको study material पाऊने के लिए सो बस थेंक्यू पहुचिंग दे वीडियो जय हिन जय वार